गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स वेलकम टू टीचिंग गुरू तो आज की टॉप में बात करते हैं NC Numerical Control और CNC Computer Numerical Control यानि कि हम आरपास दो तरह की मशीन होती है गुड़ से इक होती है Numerical Control दूसरी होती है CNC जो कि होती है computer Numerical Control तो दोनों के बीच में difference देखेंगी कौन सी बैस्ट है और दोनों के बीच में क्या-क्या difference है तो फर्स्ट अगर हम बात करें input method की तो जो input method देना होता है NC numerical control machine को होता है punch tape या फिर punch card हम इसमें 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 करते हैं punch tape इसके लिए बिनानी पड़ती है उसको इसमें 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 उसके उपर हम टाइप करके उसके अंदर जो डिरेक्टर प्रोग्राम वो फीड कर देते हैं सेकेंड है प्रोग्राम शोड़ भी चेंज इन पंच काड एंड देन फीड टू दी मशीन कुछ अलग जो नेक्स ट्रॉम मटेत लाएगा उसके उपर कूछ आपर कुछ आपन्च काड को भारे निकालना पड़ेगा उसके उपर पंच काड के अंदर फीड करना पड़ेगा प्रोग्राम फिरसे वो मशीन गयो लगा ना पड़ाइगा अब मगर CNC मशीन में क्या होता है इसमें जो प्रोग्राम है वो हम computer के अंदर ही modify कर सकते हैं Third is operation parameter cannot be changed जो operation parameters अंगे उसको हम change नहीं कर सकते हैं इसमें हम change कर सकते हैं CNC में इसके अंदर कोई memory storage नहीं होता CNC control numerical control में इसके अंदर कोई memory store है वो नहीं होती है पंच टेप की कार्ड से हेल्प की वज़े से उसमें जो भी operation होते हैं वो पंच टेप की वज़े से होते हैं और CNC में क्या होते हैं इसमें memory storage होता है जैसे कि computer की जो memory इसके अंदर जो storage है वो हो जाती है जो भी हमारे program होते हैं रिमूब दी next point है remove the tape after each time of machine cycle हमें जो tape है उसको बार बार निकालना पड़ता है हर एक cycle के बाद इसमें ऐसा कोई problem नहीं है इसमें जो tape है वो नहीं निकालनी पड़ती है क्योंकि इसमें program में हम जो keyboard की help सी feed कर रहे हैं तो इसमें ऐसे tape का कोई जंजट नहीं है दूसरे NC machine की cost थोड़ी कम होती है इसकी cost थोड़ी हाई होती है क्योंकि expensive machine है इसकी high accuracy होती है इसके बाद maintenance कम रखनी पड़ते है हमें numerical control machine के अपर इसकी maintenance हमें high रखनी पड़ती है accuracy कम होती है numerical control की इसकी accuracy जाद है इसलिए costly है high skill operator हमें इसके अंदर required होता है जो numerical control machine है क्योंकि जो punch tape है वो punch tape बनाने के लिए हमें high required चाहिए जो high skill operator जिसको सब कुछ knowledge हो ठीक है इसमें high skill operator की ज्यादा जूरत नहीं पड़ती है क्योंकि इस वे अंदर एक पर program फीड कर दिया उसके बाद अपने आप ही इसके अंतर raw material रखना और finished parts को बाहर निकाल लेना यह less flexible है numerical control machine है जो CNC machine है वो क्या highly flexible है उसके बाद है require more time to perform in operation यह ज्यादा time लगाती है कोई भी raw material के उपर उसको finished part तक बनाने के लिए जो भी operation होता उसको perform करने के लिए इसमें कोई feedback system नहीं है इसमें feedback system नहीं है इसमें feedback system नहीं है याणिकि अगर कोई गटबड भी ARE जाती है मसीन मेंको कोई feedback system नहीं होता तो यह थे difference between CNC and NC machine, numerical control and CNC machine, next वाली वीडियो में बात करेंगे difference between CNC machine and DNC machine, जो क्यों होते है, direct numerical control, तो वीडियो भी आप देख लीजेगा, उससे आपको तीनों के बीच में difference असानी से पता चल जाएगा, I hope आपको वीडियो चल लगो, thank you वीडियो देखने के लिए, और जाद आ हमारे YouTube चैनल को subscribe कर लिजिए, वीडियो ची लगी तो वीडियो के लाक जुरूब कीजिए, thank you